नमस्कार दोस्तों, Get Success 247 के एक और वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो देखिए, राजस्थान पटवार भर्ती जो भी हाल फिलहाल आपके राजस्थान में चल रही है, इसका रिजल्ट वगैरह आपका आ चुका था। नॉर्मलाइजेशन को लेकर काफ़ी चीज़ें यहाँ पे सामने निकल के आई थी। फिर ये भर्ती बेसिकली कोर्ट में चली गई थी। अब देखिए, कोर्ट की तरफ से यहाँ पे भी कुछ जवाब आया है और उसके बाद आपके बहुत सारे सवाल यहाँ पे निकल के आए हैं कि जैसे क्या पटवारी का रिजल्ट अब यहाँ पे दोबारा आएगा, क्या इसमें और नए अभ्यर्थी भी लिए जाएंगे, क्या जो स्कोर कार्ड है जो अभी तक नहीं आया है वो कब तक आ जाएगा, डीवी यानी कि Document Verification कब तक हो जाएगा, और ऐसे जो तमाम सवाल आपके मन में हैं उन सभी के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। तो वीडियो का अंत तक पूरा देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको महत्वपूर्ण जानकारी देना चाहूँगा। टेक्स्ट बुक आपके लिए लेकर आया है Yearly Testbook Pass मात्र तीन सौ साठ रुपये में, जिसमें आपको चार सौ सत्तर से भी ज़्यादा एग्जाम्स के लिए चौंतीस हज़ार प्लस mock test मिलेंगे, जिससे आप घर बैठे SSC, railway, banking, UPSC, insurance, defence, police, teaching और स्टेट गवर्नमेंट के सभी एग्जाम्स की तैयारी अच्छे से कर सकते हैं। अभी आपके लिए यहाँ पर best deal of the month offer चल रहा है और इस पास में उनचालीस रुपये की एक्स्ट्रा छूट पाने के लिए आप मेरा कोड GS10 use कर सकते हैं। तो देर किस बात की, अभी खरीदिए Testbook Pass को, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो देखिए, सबसे पहला जो आपका आ, सवाल रह रहा है, मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है कि क्या पटवारी का रिजल्ट यहाँ पे दोबारा आएगा। देखिए, ये भर्ती जो बेसिकली हाईकोर्ट में गई थी, उसके बाद हाईकोर्ट का एक यहाँ पे जवाब आया था कि राजस्थान हाईकोर्ट ने पटवार भर्ती 2021 में अनियमितता बरतने और तीन प्रश्नों के, यानी कि जो तीन क्वेश्चन थे उनके जवाब यहाँ पे गलत मान लिए थे पटवारी ने, पटवार भर्ती ने, पटवार भर्ती के अंदर बोर्ड ने। तो वो जो तीन सवाल थे वो बेसिकली एकदम सही थे। तो यहाँ पे अब उन्होंने क्या कहा है कि अनियमितता बरतने और तीन प्रश्नों के जवाब गलत जांचने के मामले में कर्मचारी चयन बोर्ड के चेयरमैन और सचिव से यहाँ पे जवाब मांगा है। किसने? राजस्थान हाई कोर्ट ने। ठीक है, हाई कोर्ट ने यहाँ पे जवाब मांग लिया है। बेसिकली जो कर्मचारी चयन board RSMSSB board है उसके चेयरमैन और सचिव से यहाँ पे जवाब मांगा है। तो अगर बात यहाँ पे आती है कि अगर ये जो तीन प्रश्न है उनको सही किया जाता है और जो अनियमितता बरती है, अनियमितता का यहाँ पे मतलब क्या है, बेसिकली यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन का ही फॉर्मूला बोल, बोला जा रहा है कि जो अनियमितता बरती है आपने, ठीक है, नॉर्मलाइजेशन का बेसिकली इसमें जो फॉर्मूला लगाया, जो लास्ट वाली शिफ्ट थी उसके बहुत ज़्यादा नंबर कम कर दिए थे और जो बाकी तीन शिफ्ट थी उनके नंबर ज़्यादा हुए थे। तो ऐसे करके जो चीज़ें अनियमितता हुई है ना, उसको दोबारा से जांचना है, ठीक है, दोबारा से देखना है और तीन प्रश्न जो उन्होंने गलत जवाब जांचे हैं उनको दोबारा से भी देखना है। तो अगर ये दोनों चीज़ें एकदम करेक्ट की जाती है, देखिए सुनिएगा पहले मेरी चीज़ कि अगर वो जो नॉर्मलाइजेशन का फॉर्मूला है उसे दोबारा से देखा जाता है और दोबारा से रिजल्ट निकाला जाता है तो रिजल्ट दोबारा होगा, मतलब कुछ चेंजेस होते हैं तो ही रिजल्ट दोबारा आएगा। तीन प्रश्नों के अगर जवाब वापस से सही किए जाते हैं तो रिजल्ट दोबारा आएगा, ये चीज़ आप मान लीजिए। क्योंकि देखिए तीन प्रश्नों के अंदर तीन नंबर बेसिकली ज़्यादा होते हैं और रिजल्ट में हेर फेर हो जाता है, तीन प्रश्न बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है। तो उस चक्कर में क्या होता है कि स्टूडेंट बेसिकली इसमें ऐड किए जाते हैं और स्टूडेंट जब ऐड होंगे तो सिंपल सा मतलब है रिजल्ट आपका दोबारा आएगा। लेकिन कंडीशन क्या है कि जो बोर्ड है राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड, उसके जो चेयरमैन और सचिव है वो अपना क्या जवाब देते हैं। अगर वो कह देते हैं कि हमने नॉर्मलाइजेशन का फॉर्मूला एकदम सही लगाया है और जो तीन प्रश्न है वो हमारी तरफ से बिल्कुल सही बताए गए हैं, तो रिजल्ट दोबारा नहीं आएगा, और अगर चेंज होते हैं तो रिजल्ट आपका दोबारा आ जाएगा। नेक्स्ट सवाल आपका यही है, क्या और नए अभ्यर्थी भी लिए जाएंगे? अगर चेंज होता है तो 100% आपके नए अभ्यर्थी लिए जाएंगे। जिनका भी यहाँ पे सिलेक्शन नहीं हुआ है, एक दो नंबर से रह गए थे, तो अगर ये जो तीन सवाल है ना, तीन सवाल इनको अगर चेंज किया जाता है तो बेसिकली रिजल्ट आपका दोबारा आएगा और नए अभ्यर्थी भी यहाँ पे लिए जाएंगे। और नॉर्मलाइजेशन का जो प्रोसेस है उसे चेंज किया जाता है तो भी आपके नए अभ्यर्थी यहाँ पे एड ऑन हो जाएंगे पटवार भर्ती में, ठीक है ना। ये जो चीज़ें हैं वो पूरी होगी, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन का जो प्रोसेस है अगर उसे पूरा चेंज किया जाता है और दोबारा से किया जाता है ना, तो जो कुछ अभ्यर्थी है बाहर भी जा सकते हैं और कुछ अभ्यर्थी नए अंदर भी आ सकते हैं। दोनों ही कंडीशन यहाँ पे बनती है। अगली बात आती है स्कोर कार्ड कब तक जारी हो जाएगा। स्कोर कार्ड बेसिकली देखिए, जो इनका जवाब आया आएगा ना कि ये दोबारा से रिजल्ट आएगा कि नहीं आएगा, उसके बाद ही आपका स्कोर कार्ड जारी किया जाएगा, उससे पहले नहीं आएगा। फटाफट से अगला सवाल देख लेते हैं। डीवी यानी कि Document Verification, दस्तावेज सत्यापन कब तक होगा? देखिए अभी हाल ही में एक न्यूज़ आई थी कि पटवार भर्ती परीक्षा में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों के दस्तावेज की जो जांच है वो राजस्व मंडल करेगा, ठीक है, और उसकी डेट बताई गई थी लगभग 14 फरवरी से स्टार्ट हो जाएंगे। तो देखिए 14 फरवरी में अभी दिन बहुत ज़्यादा नहीं बचे हैं, थोड़े ही दिन बचे हैं, ठीक है। तो इतने दिनों में पहले तो देखिए जवाब आना बाकी है बोर्ड का, वो अपना क्या जवाब देता है। अगर उसमें वो लेट हो जाता है जवाब देने में या चेंजेस करने में लेट होता है तो 14 फरवरी से नहीं होंगे, फिर थोड़ा बाद एक्सटेंड हो जाएंगे। और 2 से 3 दिनों के अंदर यहाँ पे जवाब अगर आ जाते हैं बोर्ड की तरफ से कि सब कुछ सही है या ऐसा जो भी है, जो भी चेंजेस होते हैं या नहीं होते, उनकी तरफ से जो जवाब आता है उसी के बाद ऑफिशियली बताया जा सकता है कि आपका Document Verification 14 से होगा, 14 फरवरी से होगा या नहीं होगा। चांसेस तो कम बन रहे हैं क्योंकि ये मामला जो कोर्ट में गया था उसके बाद इसका जो जवाब देना है, अगर चेंज करना है, अगर चेंज किया ना तो 100% आपका 14 फरवरी से नहीं होगा Document Verification, क्योंकि चेंजेस करने में और दोबारा क्योंकि जो भी चेंज होता है ना उसके बाद रिजल्ट दोबारा से निकाला जाता है, उसमें टाइम लगता है, तो उस टाइम के लिए बेसिकली इसको भी आगे एक्सटेंड किया जाएगा। और एक चीज़ तो यहाँ पे कंफर्म पहले ही बता बताई जा चुकी है, तो जो Document Verification है ना उसकी जो जांच है वो राजस्व मंडल यहाँ पे करने वाला है। तो ये जो तमाम सवाल है आपके सभी के जवाब मैंने आपको यहाँ पे दे दिए। फिर भी कोई डाउट रहता है तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। ये वाला वीडियो अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। चैनल पे पहली बार आए हो, पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को क्लिक जरूर करें। तो दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं एक वीडियो में।